नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कंवल सिंघी है। मैं धर्म कथाएं पर लेकर आया हूँ पूरे साल का वार्षिक राशिफल। कैसा रहेगा आपका पूरा साल, क्या प्लानिंग करें, कैसे तैयारी करें, हम पंडित संजय शर्मा जी के साथ जानते हैं उनसे।
नमस्कार, मैं पंडित संजय शर्मा, देवास, मध्य प्रदेश से। मिनट भी एक पे लगाए थे, ये अपनी घड़ी दस मिनट आगे है इसके चक्कर में अट्ठावन बता रहे।
हाँ ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। हाँ अपना कोई नौकरी पे नहीं जाना है उसके चक्कर में रह करके।
मैंने सुबह का टाइम इसलिए किसी को दिया ही नहीं था। वो एक आया था, उसको मैंने कह दिया कि अभी लाइट नहीं है, अभी भी आई तो आ गई लाइट, तो आ गई।
हाँ हाँ हाँ। वार्षिक राशिफल की इसी कड़ी में हम मकर राशि के बारे में जानेंगे।
आ, मकर राशि के जातकों का समय जो है, जनवरी की हम बात करते हैं। जनवरी में आपकी नेतृत्व क्षमता अत्यंत विकसित होगी, जो आपके लिए बहुत लाभकारी होगी। एक सा काम करेंगे जिससे कुल का एक ऐसा काम आप कर देंगे जिससे कि आपके कुल का नाम रोशन होगा। जहां जाएंगे वहीं से लाभ प्राप्त करेंगे। हम फरवरी की बात करते हैं। भाग्य बल एवं बुद्धि बल दोनों की मदद से आप अपनी समस्याओं को हल कर ही लेंगे। यहाँ पे आपकी वाणी का नियंत्रण अत्यंत आवश्यक है। यदि वाणी माधुर्य बनाए रखेंगे तो यह लाभकारी समय होगा और आपके बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी करेगा। हम मार्च की बात करते हैं। अपनी हिम्मत के बल पर आप किसी भी ऐसी वस्तु की जो अप्राप्य है आप उसको प्राप्त कर सकेंगे। अपनी हिम्मत और साहस को बनाए रखिए। जनसंपर्क से आपको लाभ होगा, उसको बनाए रखिए, प्रतिष्ठा में वृद्धि करने वाला होगा। लंबी यात्रा के योग बनेंगे और यात्रा आप करेंगे भी। अप्रैल की बात करते हैं। जमीन संबंधी मामलों को आसानी से निपटाएं, अन्यथा आप विवादों में फंस सकते हैं। आपके द्वारा कई बातें सच हो सकती हैं, पर वो बात आग बरसने वाली जैसी ना हो। यदि ऐसी होगी तो वो आपको आपके लिए समस्याएं खड़ी कर सकती है। हम मई की बात करते हैं। आप यदि किसी ज़मीन की खरीद फरोख्त से आप करना चाहते हैं तो ऐसा सौदा आपके हाथ एक अच्छा सौदा आ सकता है जो भविष्य में आपके लिए लाभकारी होगा। वो भविष्य में आपको अत्यंत उच्च कीमत में यदि आप उसे दोबारा उसे बेचना चाहें तो वो आपके लिए उच्च कीमत में जाने की योग बनते हैं। रचनात्मक कार्यों में सफलता के योग हैं जो आपके लिए लाभकारी होंगे। जून की बात करते हैं। कार्य क्षेत्रों में सावधानी रखें, अन्यथा विवादों से सामना हो सकता है। संचित धन जो आपके पास है वो आपके लिए लाभकारी हो सकता है। किसी लोक लुभावन की कार्य योजना पर आप अमल कर सकते हैं जो आपके लिए फायदेमंद होगी। जुलाई, अपनी एकाग्रता और अपने विनम्रता को बनाए रखिए। ये आपके, ऐसा नहीं करने से आपके वैवाहिक संबंधों में थोड़ी सी खटास आ सकती है, ये विवाद की स्थिति पैदा कर सकता है। हाँ, परंतु लाभ के अवसर यहाँ पे बनते रहेंगे और यहाँ पे यात्रा के योग भी आपके प्रबल रहेंगे और आप यात्रा करेंगे भी। अगस्त की बात करते हैं। ये समय स्वास्थ्य की संबंधित हम देखें तो पैरों में थोड़ा सा कष्ट कष्ट बढ़ा सकता है या पैरों की तकलीफ आपके लिए बढ़ सकती है। आप किसी काम के लिए बाहर जा सकते हैं, वो काम आपके धार्मिक काम भी हो सकते हैं और वो काम आपके कार्यक्षेत्र से जुड़े हुए भी हो सकते हैं। ये प्रतियोगिता में सफलता देने वाला समय होगा और प्रतियोगिता में सफलता दिलवाएगा भी। आप यदि कोई इस समय किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठे हुए हैं तो वो आपके लिए लाभकारी समय होगा। हम सितंबर की बात करते हैं। यह समय सामाजिक प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाला समय है। धार्मिक यात्रा भी इस समय में बढ़ने की योग बन रहे हैं। हाँ, यहाँ पे आपको अपनी बातचीत की शैली जो है उस पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना पड़ेगा। यदि वाणी संयम आवश्यक है आपके लिए और यदि ये आपने नहीं रखा तो ये लाभ के अवसर आप खो खो सकते हैं। अन्यथा ये समय लाभकारी है और यहाँ पे आप लाभ उठाएंगे। अक्टूबर की बात करते हैं। यहाँ पे पदोन्नति के अवसर आपके लिए थोड़े से बनते हुए नजर आ रहे हैं। लाभ आपको जो है अपनी गति से लाभ होगा। आप चाहें तो उसे बढ़ा भी सकते हैं अपनी हिम्मत और पराक्रम से। यहाँ पे आपका हिम्मत और पराक्रम बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे बस एक चीज़ आपके लिए नुकसानकारी हो सकती है, वो है आपका जिद्दी स्वभाव। इसलिए जिद्दी स्वभाव, अपनी जिद पर नियंत्रण रखें, यह समय आपके लिए लाभकारी होगा। नवंबर की बात करते हैं। यदि आपके पिता किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो कृपया उनके स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखें। जमीन जायदाद की खरीद फरोख्त में आप लग सकते हैं। आपकी उग्रता यहाँ पे आपके लिए लाभकारी हो सकती है। सामान्यतः लोगों के लिए उग्रता लाभकारी नहीं होती है, लेकिन आपके लिए उग्रता लाभकारी हो सकती है। दिसंबर की बात करते हैं। यहाँ पे आपकी छवि बड़ी अच्छी रहेगी और उसमें निखार आएगा। थोड़ा खान पान से पर विशेष ध्यान रखें, क्योंकि यदि आपने खान पान पर ध्यान नहीं रखा तो ये फूड पॉइजनिंग जैसी शिकायत आपके सामने, आपको उनका सामना करना पड़ सकता है। सामाजिक संबंध आपके अत्यंत उत्तम रहेंगे, जो आपके लिए लाभकारी होंगे। आपके व्यापार, व्यवसाय और नौकरी के क्षेत्र में ये आपको उससे लाभ मिलने के संकेत बताती है।
पूरे साल कुछ सावधानी रखना जरूरी है और बहुत अच्छी प्लानिंग हो सकती है इस राशिफल के माध्यम से। क्या उपाय और करने चाहिए जिससे और बेहतर बनाया जा सकता है?
आ, मकर राशि वालों को सामान्यतः सूर्य को अर्घ देना चाहिए, भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का पाठ करना चाहिए और यहाँ पे जो जिद्दी स्वभाव है उसको थोड़ा सा छोड़ करके एक सामान्य तरीके से अपने व्यवहार को रखना चाहिए।